कहानी की शिरुवात शेन नाम की एक लर्की से होती है, जो कि इस कहानी की फीमेन लीड है, और वो इस समय इटली में आथ की स्टरी कर रही है, वो अपनी फाइनल एक्जाम की तयारी कर रही है, जहां उसे दो रोजेस को कलर करना था, उसकी दोस्त मीना वहां आकर उसे ट्वि इस टोरी कहकर वहां से निकल जाती है पर सच में वो नहीं जानती थी कि एक और लर्की है जो बिलकुल उसी की जैसी दिखती है जिसका नाम यान है उसे देखकर लगता है कि वो इटली में आकर छुपी है क्योंकि उसके ग्रेंड फादर ने उसे वहां भेजा था उसकी फैमल पिर उसे एक ऐसे शक्स का फोन आता है, जो कहा जाता है कि 17 साल पहले मर चुका है, ये सुनकर यान चौक गई, हम यहाँ एक फ्लेश बैक देखते हैं, जा एक ट्रक से कार का एक्सिडेंट हो जाता है, पर इसके आगे क्या हुआ ये क्लियर नहीं है, उसे सिर्फ इतना पता ह ये शक्स ने उसे फोन किया था, वो कैंबस के बाहर उसका इंतजार कर रहा है, इस बीच हमें हमारे मेंड लिट को देखते हैं, जो चेहरे से बहुत ही गंभीर दिख रहा था, उसने हाथ में एक रिंग पहनी थी, शन को लगता है वो सुरक्षित नहीं है, और कोई उसका असे एक लगता है, वो से कहता है कि बाहर कोई चायनीज लगका उसका इंतजार कर रहा है, उसका कहना है कि उसकी ग्रेंटफादर ने उसे वहाँ पर वेज आ है, इस उनकर शन कनफ्यूज हो जाती है, क्योंकि वो उस लगता है कि हम एक दुसरे को बच्पन से ही जानते हैं ये सुनने के बाद लिन को उसकी बाद पर यकीन नहीं हो रहा था उसने कहा कि वो सही इंसान के पास आया है यहां तक कि उसने शेन को यान की फोटो भी दिखाई पर शेन ने उसे वताया कि वो ये लड़की नहीं है जिसे वो ढूंट रहा है उसके डैड मामूली से एक ड्राइवर है ना कि कोई बरी हस्ती उसे उन अमीर फैमली के बारे में कुछ नहीं पता शेन ये सोच कर ड़ने लगी जब उसे उन ट्विन रोस की कहानी याद आती है वहाँ जाने के बाद शेन उसके जैसे दिखने वाली यान को देखती है वो दोनों एक दूसरे के सामने आते हैं वो एक दूसरे को देखकर शौक हो गए उन्होंने कुछ नहीं कहा पर शेन ने तुरंट अपनी दोस्त मीना को फोन करके उस ट्विन रोसस की स्टोरी के बारे में पुछा वो कुछ जान पाती तब ही एक अंजान शेक्स उसका पीछा करते वे उसे यान समझ कर किर्नेप कर लेता है दूसरी ओर यान उस लड़के से मिलने आती है जिसने उसे फोन किया था वो लड़का उसे कहता है कि अब वो उसके साथ फलर्ट नहीं करेगा तब उसने शन को देखा कोई कार वाला उसे बेगोश करके ले जा रहा था वो उसकी तरह दिखने वाली लड़की को किर्नेप होते वे देखकर शौक हो गई वो उसके लिए परिशान होई उसने उस लड़के से मिलने का प्लैन कैंसल किया वो जिससे मिलने वारी थी उसका नाम है चैंग वो वही है जो 17 साल पहले गायब हुआ था यान ने उसे फोन करके कहा कि पहले उसे किसी की जान बचानी है उसने अपने कार से उस किरनैपर का पीछा किया उसने उसे कार से जोर से धक्का दिया और शेन को बचाया एक दोसरे से मिलने के बाद शेन ने एक्स्प्लेंग किया कि उस किरनैपर ने उसे कोई और समश्व किरनैप किया क्योंकि वो दोनों बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं कार से जाते वक्त दोसरी ओर से एक बरासा ट्रक आता है और उस कार को क्रेश करता है ये देखकर यान ने तुरंट अपना फोन शेन को दिया उसने चेंग को कॉल किया जिसने कार के क्रेश होने की आवाज सुनी और तुरंट अपने दोस्त की साथ वहाँ पहुँचा उन दोनों को अस्पताल ले गया लंबे समय के बाद डॉक्टर बाहर आकर कहते है उनमें से यान की मौत हो गई शेन को गहरी चोटा आई है खास करके उसके आँखों को एकसिडन की वज़े से इंजरी होई है चेंग और यान चेंग का यान के साथ खास लगाव था उसकी मौत की खबर से वो तूट गया वो वहाँ से जाने वाला था पर डॉक्टर ने उसे रोक लिया उसने कहा कि वो उसे कुछ दिखारा चाहता है उसने कहा कि दोनों लड़की एक दूसरे की जैसे लिखती है ये देखकर चेंग शौक हो गया डॉक्टर ने एक्स्प्लेंड किया कि शेंग को तुरंत कॉर्णिया ट्रांस्प्लांट की जरुषत है और सबसे जल्द अगर कोई ओनर मिलेगा तो वो यान ही है ये सुनकर चेंग को गुस्सा आया उसने मिरर को एक पंच किया जसकी वज़े से उसकी हाथ में चोट पहुँचती है यान की कॉर्णिया का इस्तमाल करके शेंग की आखों की रौशनी वापस आ जाती है पंदरे दिन बाद शेंग को होश आता है शेंग को अपने करीब देखकर वो डर जाती है वो उसे कहता है कि शेंग की मौत हो चुकी है और उसका नां यान है कि सुनकर वो कनफ्यूस हो गई पर उसने देखा कि पेशिन्ट की इन्फॉरमेशन में यही लिखा था पर उसे पता है कि वो शेंग है वो वहाँ से अस्पताल के च्छत पर जाती है और जोड़ से रोने उसे किसी औरी वज़े से आखी मिली है, जिसकी मौत हुई है, उसकी आखी शन को लगाई गई है, यह सुनने के बाद उसे कार एक्सिडेंट याद आता है, जिसमें यान ने उसे प्रोटेक्ट किया था, जिस वज़े से उसकी मौत हुई, उसने कहा कि उसका मिलना एक इतिफा शेंग ने चेंग को हग किया और तुरंट उससे दूर हो गई कार एक्सिडेंट को याद करके वो पूरा दिन दुखी रही उसे यान की आखरी विश याद आई जो उसने मरने से पहले की थी उसने शेंग से उसकी जगह लेने को कहा था उसका फैमली बिस्स संभालने को कहा था यह याद करके शेंग अपने जान बचाने के बदले यान बनने के लिए तयार हो गई उसने शेंग से पूछा क्या इसकी लिए एक साल काफी है शेंग ने शेंग की दरफ अपना हाथ आगे किया उसके बाद शेंग चाइना वापस आई जहां उसे पता चला कि यान एक अमीर खांदान से बिलॉंग करती है उनके फैमली के फेमस ज्वेलरी की कमपनी है उसके ग्रैन फादर जेंग चान ने इस कमपनी के शुरुआत की थे यान की मौम उसके ग्रैन फादर की सबसे पसंदिदा थी उसके डैट की जब कार अक्सिडेंट में मौत होई तब यान सिर्फ साथ साल की थी तब उसकी मौम उन्हें छोड़ कर चली गई उसके ग्रैन फादर ने यान को दूसरी कांट्री में भेज़ दिया वो वही पर बरी हुई पर उसका मकसद यही था कि अपने घर वापस जाकर अपने फैमिली बिजनिस को संभालना है एक मेने पहले उनकी कंपनी का भारी नुकसान हुआ जिसकी वज़े से उनकी ग्रेन फादर बिमार हो गई इसलिए यान को वापस चाहिना आना परा उसे ना तो सिर्फ उसकी बाते याद रखनी थी बल्कि उससे जुरी छोटी सी छोटी बातों का भी ख्याल रखना था उसे कम समय में यान के बारे में सब कुछ याद करना परा इसने उसने एक चिट बनाई चैंग ने उसे अपने हाथों से जला दिया और उसे वॉन किया कि वो कोई चित नहीं बना सकती वर्णा सबको उसकी सचाई पता चलेगी चैंग पास्ट में गायव हुआ था और वो वापस लोटा था जो कि एक मिस्टरी है म्यूस चैनल वालों ने अनांस किया कि जिया चोगी यान का कजीर है वो लंगाय कंपनी का न्यू हैड है बोड मेंबर्स को ये बात पसंद नहीं आई कि जिया को CEO बनाया है वो उसकी कैरेक्टर और एबिलिटी पर शक करते हैं उस वक्त वहाँ पर चैंग शेंग को लेकर आता है वो उसे यान के नाम से इंटूरियोस करता है जिया को देखकर शेंग नवस फिल करती है चैंग के सपोर्ट की वज़े से वो वहाँ पर खरी हो पाई चैंग ने कहा कि उसे CEO की पोजिशन लेने का कोई हक नहीं है वो उन्हें देखकर नवस होने लगी पर शेंग ने उसे इंकरेस करते हुए सपोर्ट दिखाया उसने साहज रिटाकर कहा कि वो इस बात से सहमत नहीं है जिया CEO बने उन्हें ये सुनकर अच्छा नहीं लगा कि यान जिन्दा है कंपनी से निकलने के बाद कंपनी से निकलने के बाद चेंग ने शेंग को यान के फैमिली से मिलवाया जहाँ पर चेंग और शेंग एक दूसरे से प्यार करने का नाटक करते हैं चेंग ने खुद को यान का फ्यान से होने का दावा किया उसने कहा कि एक सार पहरे वो एक दूसरी को डेट कर रहे थे और अब यान की मदद करने के लिए वो यहाँ पर आया है तब ही चेंग ने दिवार पर एक पेंटिंग देखी जिसे देखकर वो इमोशनल हो गया उसने शेंग के हाथ को छोट पहुँचाई यान की आंटी चेश शौन सिर्यों से नीशे आई चेंग ने उसे ऐसी नजरों से देखा जैसे उन दोनों में किसी बात को लेकर कोई लराई है दूसरी ओर शेंग बहुत ही नवस हो रही थी यहाँ तक कि वो गलती से अलग रूम में गई चेंग नी नोटिस करते गए उसे गाइट किया उसनी ग्रेंट फादर का हाथ अपने हाथ में लिया जो उसके नीए इमोशनल हो रहे थे शेंग ने देखा कि परदे के पीछे यान के बहुत सारे फैंसी कपरे थे उसी के साथ उसके शूस, बैक का कलेक्शन और जॉलरी भी थी जो देखकर वो चौक गई दूसरी और लिन मनमे शन के बारे में सोच रहा था उसे लगता है कि वो उसे पसंद करता है पर दूसरी और वो सोच में पर गया उसके पास जो इन्फॉर्मेशन है वो सही है फिर भी वो उसे क्यों नहीं ढूंट पाया वो सोच में पर गया कि आखी वो कहां है अचानक दूसरी कंपनी की एक लर्की वहाँ पर आई और उसने लिन को डिजाइनर की जॉब आफर की जहाँ पर वो उसे अच्छी सेलरी देने को तयार थी पर लिन ने उसे मना किया उसका उस लड़की से फोकस हट गया जब उसने नियूस देखी कि यान चायना वापस लोटी है सीन शिप्ट होता है जहाँ पर शेन गाडन में चल रही थी उसे पता नहीं था कि कोई उसका पीछा कर रहा है लिन अचानक उसके सामने आया उसने शेन का नाम पुकारा लिन को देखकर वो नवस हो गई पर उसने कहा कि वो शेन नहीं है उसे उसकी बात पर यकीन नहीं हो रहा था लेकिन लिन ने उसका हाँ जोर से पकरते वे उसके बारे में पूछा उसने डरते वे अपने बारे में बताया तब ही उसका फोन नीचे गिर गया जिसे उसे पता चल गया कि वो यान नहीं बलकि शेन है उसे फिर भी उस पर शक होता है उसने यान को कॉल करने की कोशिश की पर शेंग का फोन नहीं बजा ये देखकर वो और डर गई इस वक्त चेंग वहाँ पर यान का फोन लेकर आता है ये देखकर शेंग को तसलिम मिले फिर चेंग ने शेंग को यान के रूम में लॉक किया उसकी आइनेटिटी रिवील होने बर उसे डाटा और उसे वान करा कि अपसे वो यान है उस समय शेंग को लगता है कि चेंग भी दूसरी लोगों की तरह है वो ये सब अपने प्यार के लिए नहीं कर रा बलकि यान के पैसो के लिए कर रहा है ताकि उसे यान की फैमीली की जायदाद मिले उसने उसे धक्का देकर कहा, उसे पैसो को कंट्रोल करने की कोई जरुवत नहीं है, वो कहता है कि उसे ये जानने का कोई अधिकार नहीं है, अगले दिन शेन के मॉम डैड को देखते हैं, जिनने उसके आइटिटी के बारे में कुछ पता नहीं चला, उन्हें लगता है कि वो उन्हें किड्मी दे सकता है, ये सुनकर शेन शौक हो गई, जिसे रेक सबको उस पर शक होता है, उसने शेन को फोन करने की कोशिश की, पर वो फोन ने उठाया, दरसल उसका फोन साइलेंट पर था, उस समय वो अपने दोस्तों के साथ एक्सिडेंट को लेकर इंवस्टिग लेता है, उसे उस पर और ज्यादा शक हुआ, क्योंकि उसने यान से काफी साल से मुलाकात नहीं की, जब वो छोटे थे, तब यान बहुत ही ताकतवर और बहादूर थी, इस उनकर शेन तुरंत नर्वस हो गई, जैसे ही नर्स वहाँ पर बलद लेने के लिए आई, तब श चेक किया, जिसमें शेन की मिस्कॉल्स थे, उसने फुटेज में देखा, कि वो शेन का बलद ले रहे हैं, वो उसकी मदद करने के लिए अस्पताल की ओर भागा, शेन को देखकर लिन डॉक्टर से उसका ज्यादा बलद लेने से मना करता है, क्योंकि उसे पता है, कि उसकी तबियत ठीक नहीं है, चेंग तुरंट वहाँ पर पहुँचता है, और उसने उसे हग किया, वो कहता आए कि उसे आराम की जरुवत है, और वो उसे वहाँ से लिज जाता है, नर्स बलद के सैंपल्स वहाँ से लिज जा रहे थे, तब लिज चेंग के दोस्त ने डॉक्टर और नर्स के भीश में आकर उन सैंपल्स को जान बोश कर गिराने की कोशिश की, शेंग का सैंपल्स लिफ्ट के पास गिर गया, उन्होंने शेंग का ब्लद सैंपल्स की जगह, चेंग का ब्लद सैंपल्स मिक्स कर दिया, बाद में उन्हें सिर्फ एक ही ब्लद सैंपल मिला, इसके बार शेंग कहती है कि वो यान की जगा नहीं ले पाएगी, वो उसकी तरह कभी नहीं बन सकती, वो चेंग से रोते वे कहती है कि वो सिर्फ उसकी तरह दिखती है, पर वो यान नहीं है, वो एक मामूली सिलर की है, जो एक साधारन फैमली से आई है, जो एक सिंपल तरिक उसे रोते देखकर चेंग ने उसे गुस्से में आकर वहाँ से जाने को कह दिया, उसने उसे फिर से इखली जाने को कहा, वो अपना सामान पैक करने लगी, पर जब उसने अपनी पॉकेट में देखा, तो उसे यान का ब्रॉंच मिला, जिसे उसने एक्सिडेंट के वक्त पहन जाने से पहले यान ने शेंग के पॉकेट में डाना था, उस वक्त वो गलती से जिया और उसकी सेक्रेटरी की बाते सुनती है, जो कह रहे थे कि शेंग का ब्लद सेंपल वर्क नहीं कर रहा है, वो दूसरा सेंपल नहीं ले पाए, इसलिए उन्होंने अस्पताल जाकर फिर सब क्यों कर रहा है, उसकी ट्रू आइलेंटिटी क्या है, और उसने ग्रेंट फादर को अस्पताल से किर्नैप क्यों किया, इस पर चेंग को कार की ओर ले जाते हुए शेंग से कहा कि वो लिन से प्यार करता है, और उसके लिए कुछ भी कर सकता है, वो उसके लिए सब को त दरूत नहीं है, यहां तक कि वो शेंग को गारी की ओर धकेल कर वापस इटली जाने को कहता है, और वो जाने से मना करती है, वो कहते है कि वो नाटक करने के लिए तैयार है, जैसे कि यह उसने अस्पताल में किया, उसे अब चेंग की बात पर यकीन होता है, वो यान की पाइदे के लिए ग्रेंट फादर की कियर में डिले कर रहे है, शेंग को रियलाइज हुआ कि उसे अब क्रोकोडाइल की तरह रहने की जरूत है, वनना यान की फैमली के कुछ लोग उसे निगल जाएंगे, उसने शेंग से वादा किया, कि एक सार बाद वो उसे अपने घर छोड़ देगा, और वो अपने पहले वाली जिनकी में वापस जा पाएगी, यान की अंटी चेशवन ग्रेंट फादर को देखने अस्पताल जाती है, जो वहाँ पर नहीं होते, फैन शेंग उनके ग्रेंट फादर की सेक्रिटी के लिए रूम के बाहर खरा था, वो उन्हे शेंग वहाँ आकर जेशवन को धका देती है, उसने तुरंत ब्लैंकेट को हटाया और देखा कि वहाँ सिर्फ तकी है, वो गुस्से में शेंग को थप्पर मारने वाली थी, पर तभी वहाँ पर चेंग आकर उसे रोक लेता है, उसने ग्रेंट फादर को किरनेप करने का आ उसने कहा कि चेंग ग्रेंट फादर को नुकसान पहुचाना चाहता है, उसपर चेंग ने जवाब दिया कि वो अकेला ही उठें नुकसान पहुचाना नहीं चाहता, यहाँ पर और वी कई लोग हैं जिन्हें उनसे फायदा हो सकता है, यह सुनकर वो शर्मिंदगी महसूस क पर बाद में उसने अंकल लिन्हू को ओर्डर दिया कि वो पुलीस को कॉल करें, तुरंत उन्हें ग्रेंट फादर की आवाज सुनाई दी और सबको रियलाइज हुआ कि चेश्वान के दिमाग में कुछ चल रहा था, ग्रेंट फादर को वहाँ पर देखकर उसे बिलकुर खुशी नहीं हुई, उन्हें देखकर पता चलता है कि यान के फैमिली से उनके साथ ग्रेंट फादर का रिश्टा अच्छा नहीं है, ग्रेंट फादर की तब्यत खराब होने के वाबजूद उन्होंने अपने कंपनी के वारे में सोचते हुई फैसला लिया, कि वो शन के अपने कंपनी के शेर्स करेंगे, वो कहते हैं कि अब से लुन हाई कंपनी की नई ओनर शेन है, ये सुनकर जिया शांत खरा था, उसने अपने गुस्से को शांत रखा, पर आफिस में जाकर वो अपना गुस्सा निकालता है, वो अपने ग्रेंट फादर के डिसिजन को एकस शेन चौप गई, उसे लगा कि वो उसे कुछ जरूरी बाते बताने के लिए आया है, पर शेन ने उसे कहा कि अब वो वहाँ पर ही एक साथ रहेंगे, जिससे कि वो उसका ख्याल रख सकता है, और उसे बिजनेस चलाना भी सिखा सकता है, वो चाहता है कि शेर होल्डर के उसे कोई गलती ना हो, शेन ने एक ही रूम में रहने से मना कर दिया, क्योंकि वो कहती है कि रूम में सिर्फ एक ही बेड है, इस पर शेन कहता है कि उसे फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है, वो कहीं भी सो सकती है, या तक कि वो सोफे पर भी सो सकती है, या फिर बातरूम मे या तो कार्पिट पर भी सो सकती है वो उसे टीज कर रहा था उसी वक्त उसके दोस्त भी वहाँ पर आ जाते हैं उन्हें देखकर शेंग चेंग से दूर शनी गई वो उन्हें टीज करने लगते हैं जिस वज़े से शेंग शर्मिंदगी महसूस करती है चेंग ने उसे सोफे पर सोने नहीं दिया इसके बदले वो उसे बेट पर सोने को कहता है अगली सुबह चेंग शेंग को नीन से जगा के रनिंग के लिए चलने को कहता है वो उसका हाथ पगर कर उसे रनिंग के लिए ले आता है इसके बाद चेंग ने शेंग का पोरा दिन शेरोल्डर मीटिंग के लिए तयार किया उसने मीटिंग के लिए उसके कपरे सेलेक्ट किये उसके साथ उसके शोज, लिपस्टिक और हेर, एक्सेसरीज को भी चुनने में मदद की एक राथ चेंग को पास्ट वाले एकसिडेंट के बारे में सपना आता है जिसमें शेंग के पैरेंस भी शामिल थे उसे देखकर शेंग चौक गई उसलिए सपने में देखा कि वो पानी में डूब रहा है उसे देखकर पता चलता है कि वो इसलिये पानी वाली पेंटिंग को देखकर डर जाता है शेंग ने वरीड होकर चेंग को नील से जगाने की कोशिश की चेंग ने उसका हाथ पकरा और उसे वर्निंग दी कि सोते वक्त वो उसके करीब ना आए अगले दिन हम देखते हैं कि लिन अपने डैड की प्रेशर की वज़े से एक ब्लाइंड डेट पर आया है जहां वो टैंग से मिलता है वो वही लडरकी है जिसने एक बार उसे जॉब आफर की थी वो उसे बताते हैं कि वो अपने भाई की कहने पर उस ब्लाइंड डेट पर आया है उसे लिन में कोई इंट्रेस्ट नहीं है वो एक साथ नहीं हो सकते क्योंकि वो उसके टाइप का नहीं है उसका कहना है फिर भी लिन के टेलेंट में वो पोटेंशल देखती है वो उसे अपने company जॉइन करने के लिए convince करती है टैंकी company फिलाल क्राइसस से गुज़र रही है और उसकी नए leader को business experience में कमी होने के कारण वो उसे job offer करती है वो चाहती है कि इसके बारे में सोचे अपने सपने को अचीव करने में मदद करने का वादा करती है उसने उसे दो दिन सोचने का मौका दिया company में सुबै से shareholder meeting की तयारी शुरू थी और सारे employee इसी काम में लगे वे थे शेन नवस दिख रही थी पर तुरंत उसने confident होने का नाटक किया जहाब पर वो सबको कहती है कि वो इस company को challenge के साथ चला सकती है और जल्दी company को सबसे top position पर लेकर जाएगी इसी के साथ उसने announce किया कि चेंग अब इस company का हिस्सा है शेन को पता नहीं था उस company में मीना नाम की employee है जो design department में काम करती है उसने शेन को देख लिया वो उसका नाम पुकारने वाली थी तब एक लड़का वहां से उसे रोक देता है मीना उसे उसके प्यार में पर गई शेन जैसे ये office महुची उसे राहत मिल वो कह दिया कि वो meeting के दोरान बहुत ही nervous थी चेंग ने उसे अपने काम पर focus करने को कहा उसका पहला काम था foreign bond crisis से deal करना उसने चेंग से secretary को call करने को कहा और सारे foreign bonds को request करने को कहा पहरे तो शेंग को ये काम बहुत ही difficult लगा पर वो शान्त हुई और पूरे confident के साथ अपने secretary को order दिया उसी वक्त जिया meeting में हुए बदलाव की वज़े से बहुत ही गुस्से में दिख रा था financial data को चेक करते वक्त उन्हें को शिगरवरी लगी उसी के साथ finance manager ने flight की ticket बुक की और वो वहां से भागने लगा दुपहर के समय चेंग और शेंग और एयरपोर्ट जाकर finance manager को पकरने की कोशिश करते हैं उसके कार का पीछा करते वे वो अपने कार से उसे फॉलो करते हैं manager पैनिक होकर भागने लगा भागते वो एक building में पहुँच गया शेंग उसके पीछे भागती है manager ने तुरंट back को नीचे फेक दिया चेंग ने manager को tie की मदद से building के ओपर हैंग किया manager ने confess किया कि उसके पास data अभी भी है उसने वो चिप शेंग को दी वहाँ से लोटने के बाद उन्हें पता चला कि company की financial report में बहुत ही ज्यादा गरबरी थी और इसी बज़े से उनके grandfather की दब्यत बिगर गई जब सारे reports की study में busy थे तब शेंग ही थी जिसने notice किया कि चेंग के हाथ पर चोट लगी है उसके पास reports जग करने के लिए सिर्फ तीन दिन बज़े थे इसलिए शेंग और चेंग पूरा दिन office में overtime करके problem को solve करने की कोशिश करते हैं रात में शेंग देखती है चेंग सोफी पर बैठे ही सो रहा था उसे उसके हाथ की चोट याद आती है वो उसे बिना जगाए मदद करना चाहती थी पर उसकी आहट से चेंग जग जाता है अपने चोट का ख्याली नहीं था उसका focus सिर्फ foreign bond problems को solve करने पड़ था शेंग भी इसी काम में लगी थी उसे पता लगा कि आखिर कौन से पेश पर गरबरी हुई है जब वो चेंग को बताने के लिए पीछे मूरी तो उसे realize हुआ कि वो चेंग के काफी नजदीक आई है वो उसे ही देख रहा था उन दोनों को realize हुआ कि दोनों भी एक दूसरे को देखकर awkward हुए है इसी बीच टॉंग लिन बहुत ही गुसा हो रही थी क्योंकि उसे लिन ने अभी तक जवाब नहीं दिया था वह उसका भाई विल्कुल शांत दिखाई दे रहा था क्योंकि उसके पास लिन के लिए दूसरा प्लैन मौजूद था दूसरी और हम देखते हैं कि शेंग को आखिरकार solution मिल गया था उसने दूसरे department को order दिया वो सब काम में बहुत busy दिख रहे थे तभी उन्हें good news मिली कि overseas bank ने शेंग का proposal accept कर लिया है इस वज़े से foreign bond की crisis solve हुआ तीन दिन लगातार काम करने के बाद finally वो अपने घर जा पाए उसी को देखते शेंग के दोस्त relax करने के लिए जले जाते हैं शेंग के काम की वज़े से शेंग बहुत impress हुआ वो सोचता है कि शेंग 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 ने लगाना नहीं चाहता था वो से प्यार भरी नजरों से देखने लगा awkward feel करते वे वो कार से निकल गया तबी शेंग ने अपनी आखे खोली दरसल वो शेंग के करीब होने की वज़े से awkward feel कर रही थी इसलिए उसने सोने का नाटक किया अगले दिन शेंग ग्रेंफादर से मिली जो foreign bond का नियो सुनकर better feel कर रहे थे उसके ग्रेंफादर उसे चेंग से शादी करने के बाद पुछते हैं वो blush करते वे topic को बदल देती हैं ग्रेंफादर ने शेंग को flower garden ले गए उनका कहना है कि जब यान के parents की मौत हुई तब से वो garden भी सुखा परा है और इसके बाद उसमें कोई फूल नहीं खिला ग्रेंफादर को दुखी देखकर शेंग ने उन्हें suggest किया कि वो दोनों एक साथ garden का ख्याल रखेंगे जिस तरह से उन्होंने अपनी company को मुसीबत से बचाया है इस तरह वो उन फूलों का भी ख्याल रखेगी शेंग को पता नहीं था कि चेंग की यादे उस garden से जूरी है उसके past के बारे में अभी भी mystery है वो बचपन से ही उनके family से connect था शेंग ने अचानक शिकायत की कि उसने सोचा कि वो एक राजा की तरह बैठा है जबकि वो और उसके दोस्त garden में काम में busy थे शेंग को इसमें कुछ भी गरत नहीं दिख रहा था उसने जोर देकर कहा कि बागेचे में फूल नहीं उगाय जा सकते इसमें शेंग नाराज हो गई इसलिए उसने मजाक में शेंग के जहरे पर मिटी लगाने का फैसला किया उसमें शेंग के दोस्त उन्हें देखकर चौक गई शेंग ने सभी को नजर अंदाज करते हुए शेंग को कमरे में ले गया उसने उसे सिंग पर बिठाया शेन को ये देखकर घब रहा हट हुई यहां हम उन दोनों का प्यारा सा मूमेंट देखते हैं अगले दिन उनकी कमपनी को एक नई मुसीबत का सामना करना परा टॉंगलीन और उसके भाई ने उन पर जोलरी के डिजाइन को कॉपी करने का इलजाम लगाया टॉंगलीन के भाई ने शेन और चैन को डिजाइन चोरी करने के लिए दोशी ठहराया दोसरी वो टॉंगलीन का ध्यान चैन पर गया उससे देखते ही उसने उसे पसंद किया जबकि उसके बड़े भाई की चोरी के इलजाम के बारे में चैन के साथ बहस की टॉंगलिन चुप रहकर चेंग को देखती रही ये बात क्लियर थी कि उसे उस पर करश था लेकिन चेंग उनके इलजाम से डरा नहीं क्योंकि वो जिन जुनरी के डिजाइन के बारे में बहस कर रहे थी वो दरसर लॉंच ही रही होई थी टॉंगलिन के कंपनी की डिजाइन चेंग के डिजाइन जैसी थी चेंग का मानना था कि उनकी कंपनी के इंप्लॉई ने उनके डिजाइन को लिग किया है या हो सकता है टॉंगलिन ने कंपनी के रिजाइव डिजाइन को चुराने के लिए किसी को रिश्वत दी होगी Chen को यकीन था कि Tomlin का इरादा इतना ही है उसे Lynn की Reporation को खराब करना था Chen को पहले तो Lynn के साथ Deal करना थोड़ा अजीब लगा लेकिन उसने तुरंट खुद को संभाला हरांकि Chen को Art का Knowledge था वो तुरंत बता सकती थी कि कुछ डिजाइन प्रेजेशन में प्रदशित करने वाले बहुत नॉमल थी उसे डर था कि वो बायर्स को आकरशित नहीं करेंगे जो उस समय उनकी एन्वल सेलिंग को अफेक्ट कर सकती है शेन के ऐसे बरताव से लिन चौक गया क्योंकि वो सच में यान से मिलती जुगती थी शेन ने लिन को याद दिलाया कि उसे अपने काम पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि उनके पास डिजाइन का नया जोल रिसट बनाने के लिए थोरे ही दिन बचे हैं टॉगलिन इसके बाद चेंग को पाने के लिए चेंग के बारे में इंफॉर्मेशन जमा करने की कोशिश की लेकिन वो ज्यादा इंफॉर्मेशन प्राप्त करने में असफल रही क्योंकि चेंग का past mysterious था और उस समय की information उसके पास नहीं थी चोंगरिन ये जानने के लिए उत्सुख हो गई क्योंकि उसने जो भी information जमा की चेंग के चाना लोटने के बाद की थी foreign company में foreign country में उसकी जिन्दकी के बारे में जानना मुश्किल था क्योंकि उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो अचानक से कहीं से आ गया हो और उसे mystery को और उसने mystery को और भी गहरा कर दिया उसने अपने बड़े भाई से शर्ते भी लगा ली कि वो चेंग पे अपना जादू करने में कामियाब रहेगी इसमीच शेन और लिन पूरी राद डिजाइन को डिसकस करते हैं लिन को एक आइडिया मिला उसने डिजाइन को ट्विन रोजस के पेंटिंग में बदलने का सोचा और उसकी आइडिया से शेन दुखी हुई क्योंकि इससे उसे ट्विन रोजस की पेंटिंग याद आई उसके नाराज होने के वाबजूद शेन ने उसे इस बात पर सहमते दिखाई और डिजाइन पर कुछ सला भी पेश की जिस तरह से शेन ने पेंसिल पकरी थी उसे देख कर लिन चौक गया और उसे एहसास हुआ कि उसके हाथ एक आर्टिस जैसे है उसे याद आया कि इससे पहले जब वो मिले थे तम शेन ने उसे खुद को फाइन आर्ट स्टोरेंट इंट्रोडियोस किया था वो आगे कुछ डिसकस कर पाते तब ही सेक्रेटरी ने रिपोर्ट किया कि रिपोर्टर्स का ग्रूप नीचे आया हुआ है और उन्हें इस सिच्वेशन के बारे में पहले से पता है टॉंग लिन ने उनके कमपनी के स्टॉक प्राइस कम होने के लिए पहले ही सब जगर नियूस फैला दी थी अगली दिन जब माकेट आपेन हुआ तब उस समय टॉंग लिन की चालाकी से परिशान होकर लिन ने रिपोर्ट्स को संभालने की कोशिश की हरांकि उन्हें इस बात का हैसास हुआ कि किसी ने उनके ओफिस में चुपके से जाकर ताला लगा दिया और हवा में धुआ छोड़ दिया कई रिपोर्टर्स के जवाब के लिए उनका राष्टा रोग दिया इसी बेश शेन अंदर फसने की वज़े से वो नीचे गिर गई तब ही वहाँ पर शेंग आता है उसने डोर के लॉक को हाथों से दोर दिया शेंग के दिन की धरकने तेज थी तब उसने शेंग को बेहोश बाया बिना टाइम गवाए उसने उसे सिप्यार देने की कोशिश की पर शेंग ने कोई रस्पॉन्स नहीं दिया चेंग ने शेंग को उठा कर अस्पता ले गया दूसरी और ग्रेंट फादर शेंग की हालत देखकर गुसा हुए वो घबरा कर सबको चिलाते हैं शेंग के रिकवर होते ही वो शाल्थ हो गए लेकिन उन्हें पता था कि एक एक एकसिदेंट नहीं है बलकि किसी ने जान बूझ कर उनकी ग्रेंट डॉटर की जान लेने की कोशिश की इसलिए उन्होंने चेंग से शादी करने की ओर्डर दी सबके चले जाने के बाद चेंग ने कहा कि वो सब पिछली रात की इंसिडेंट के बारे में इन्वेस्टिगेशन कर रहे है वो शेंग के तब्यत को लेकर वरीड फील करता है उसने ओक्वड होकर शेंग का टेंपरेचर चेक किया वो डॉक्टर को कॉल करने जा रहा था तबी शेंग ने उसका हाथ पकड़ते वे उसे रोक दिया उसने कहा कि उन्हें शादी कर लेनी चाहिए ये सुनकर चेंग शौक होता है वोकि शेंग ने अचानक उसे अपनी फेलिंग्स कनफेंस की उसने कहा कि कल रात उसे सिफ चेंग का ख्याल आया था उसे चेंग के साथ रहना था फिर उसने चेंग को अपने साथ वहां रुखने को कहा ये सुनकर चेंग को सवाल उठता है कि क्या शेंग सच्मी उसे शादी करना चाहती है उसने शेंग से कहा एक बार उसने उसे शादी कर ली तो फिर वो अपना माइंड नहीं बदल सकती उसे इस बात पर भी फिक्र होती है चेंग की true identity पता चली तो उसे पता करना था क्या ये सुनने के बार शेंग कनफ्यूज हो गई और उसने चेंग का हाद चोड़ कर उसे जाने दिया वो उसे रूम में अकेला चोड़ कर चला गया पर दोनों भी एक दूसरे के साथ बिताय पलों को नहीं भूल पाए दरसल उन दोनों को रियलाइस हुआ कि उन दोनों को भी एक दूसरे के साथ रहना है उन्होंने दर्वाजा खोला और चेंग ने कनफ्रंट किया कि क्या वो सचमी उसके साथ रहना चाहती है शेंग ने जवाब दिया कि उसे नहीं पता कि वो इसके लिए तैयार है या नहीं उसने उसे कहा कि वो दूनों एक साथ रह सकते हैं एंग पर शेन ने इस situation को अच्छे से संभाल लिया। शेन ने मीटिंग के दोरां चेंग से अपने engagement की बात की announce की। उसने कहा कि engage होने के बाद वो दोनों इस company के honor होंगे। उन दोनों के engagement के दिन grandfather बहुत ही खुश थे पर जेश्वन को अच्छा नहीं लग रहा था। तबी मीना ग पर आकर शेन को देखकर जोर से उसका नाम फुकारती है। उसे वहाँ देखकर सबका ध्यान उसकी ओड़ जाता है। पर तभी शेंग के दोश्त आकर उसे वहाँ से ले जाते हैं। टॉंगलिन को ये सब देखकर suspicious लगता है। वो उन दोनों की photo के बारे में सोचने लगती है। शेंग बहुत ही nervous feel कर रही थी। उस पर शेंग उसे कहता है कि उन्होंने इससे पहले भी बहुत सारी मुसीवतों का सामना किया है। तो उसे वरी होने की जरुत नहीं है। तभी वहाँ पर ठॉंगलिना जाती है। और वो उसके किसी भी बात पर response नहीं करता। वो शे शेंग के दोस्त ने उसे दिवार पर उसे दिवार की उठ हकील दिया और गलती से उसे किस किया। इस पर गुस्सा होकर मीना उसे थपर मारती है। शेंग को जब ये बात पता चली तो वो वरीड फील करती है। उसे लगता है कि मीना उसको को उसके बारे में बता देगी। चेंग उससे कहता है कि उससे फिक्र करने की जरूरत नहीं है उसे बस यान की पोजिशन को प्रोटेक्ट करना है उसने शेंग से कहा कि उससे मीना को लेकर चिंता करने उससे मीना को लेकर चिंता नहीं करनी चाहिए क्योंकि उसने पहले ही उसके दोस्तों को इस पर ध्यान बस एक दूसरे की तरह दिखते हैं तभी वहाँ पर टॉंग लिन आती है वो उसे कहती है कि उसे चैंग चाहिए उसे लगता है कि यान को पसंद नहीं करता और उसे याद है कि लिन उसे चायना लेने गया था तो अचानक शेन और चैंग घर पर एक साथ कैसे लोटे उसकी बा करती है कि उनकी कमपनी की डिसाइन अपने खुद के स्टूडियो के लिए खरीदना चाहती है उसे पता चलता है कि उसे चैंग को सिर्फ चक करना था इसे बीच मीना लिन से मिलकर रिपोर्ट डिलीवर करती है तभी उसे उसके डेस्क पर ट्विन रोजस वाली पेंटिंग दिखाई देती है पोस्ट पेंटिंग को पहचान लेती है मिना ने उसे का कि उसकी दोस्त ने ये पेंटिंग इचैलियन आर्ट यूनिवरसिटी में ग्रजुशन के समय पर बनाई थी ये सुनकर लिन को और भी ज्यादा शक होता है शेन ने उसकी ओफर मना कर दी वो कहती ह कि उसे कॉंट्रेक्ट को रिव्यू करने के लिए और भी ज्यादा समय चाहिए इंसिस्ट करती है कि ये अच्छी डील है और उसे इसे साइन करने के लिए फोर्स करती है तबी अचानक मिना लिन के साथ वहाँ पर आती है अपने दोस्त को वहाँ पर देखकर वो उसे शेन क के नाम से बुलाती है जिसकी वज़े से टॉंगलिन को उस पर और भी ज्यादा शक होने लगता है शेन ने उसे कनफर्म किया कि वो यान है और इस कंपनी की लीडर है हरांकी मिना को अभी भी यकीन था कि वो शेन है पर लिन उसे वहाँ से ले जाता है टॉंगलिन को ये सीन देखकर मज़ा आता है वो शेन को कॉंट्रेक्ट साइन करने के लिए फोर्स करती है उसकी नवसनिस को देखकर शेंग उसे गाइड करते वे कॉंट्रेक्ट साइन करने में मदद करता है इसके बाद टाउनिन उसे जोलरी स्टोरिज का वियर हाउस दिखाने के लिए कहती है वो ऐसी जगह है जहाँ पर सिर्फ कंपनी का CEO एंटर कर सकता है जिस वज़े से शेन वरीड फिल करती है यहाँ पर चेंग का दोस्त सेक्यूरिटी सिस्टम को हैक करने की कोशिश करता है सेक्यूरिटी सिस्टम लोग होने से पहले शेन को पासवर्ड एंटर करना था क्योंकि उसके आइडेंटिटी से ही वो लोग खुलने वाला था पर उसे उसका पासवर्ड नहीं पता जिस वज़े से वो कन्फियूज हो जाती है इस वक्त शेन ने पासवर्ड गेस करने की कोशिश की जहाँ पर पहली और दूसरी बार पासवर्ड गलत निकला पर तीसरी बार पासवर्ड एंटर किया जो कि यान के पैरेंस की डेथ की डेट थी उसके पासवर्ड एंटर करने से लोग तुरंत ओपन हो गया फिर भी टॉंगलीन उसके आइडन्टिटी पर शक करती है शेन अपने फिंगर प्रिंट्स का इस्तिमाल नहीं करती थी फिर भी उसने पास्वेड को ढोल निकाला जिसे देखकर उसे भी राहत महसूस होती है दरसल सेक्यूरिटी सिस्टम ने उसके कॉर्णिया को स्कैन करके उस वेयर हाउस को खोल दिया जो कि यान के कॉर्णिया उसे लगाए है जिससे देख टॉंगलीन और लिन कंफ्यूस हो जाते है इसके बाद शेन उसके आफिस में वापस लोटती है चेंग उसके करीब जाकर उसे किस करता है घर जाते वक्ट शेन कार में सो गई थी उसका बेल्ट निकालते वक्ट वो शेन के जहरे को देखता है उसने उसे कार से निकारा वो उसे घर के अंदर ले जा रहा था तभी शेन नीन से जाग गई वो grandfather को देखकर शर्मिंद की महसूस करती है इसके वाबजूद भी Cheng उसे अपने room में ले आया जब वो room में पहुँचे तब Cheng ने उसे अपने hills निकालने में मदद की उस समय वहाँ से जाने वाला था उस समय वहाँ से जाने वाला था Cheng भी यही सोचता है Cheng ने कहा कि Tong Lin यान को पसंद नहीं करती वो कहता है कि incident इसी लिए हुआ क्योंकि वो दोनों एक दुस्से की तरह दिखते हैं वो उसे कहता है यान तो चली गई पर वो शन्म को ठीक से रहने के लिए encourage करता है यान ने भी उसके साथ रहने के लिए promise किया वो उसे हमेशा एक साथ रहने के लिए कहती है Cheng ने भी उसे वादा किया कि वक्त आने पर वो उसके बारे में सब कुछ बताएगा पर अभी उसे कुछ नहीं बता सकता रात के समय चेंग को वापस उस accident का सपना आता है जहापर वो साफ साफ देख सकता है कि उसके parents उसे दिखते हैं जहापर उसने देखा कि accident में सिर्फ वही बच गया था तब ही शन्म ने उसे जगाने की कोशिश के वो उसके लिए worried feel करता है वो से promise करती है कि वो उसे protect करेगी उसकी आवाज सुनकर चेंग नीन से जग गया और उसे शन्म को देखकर रहत मिली अगले दिन चेंग के लिए एक बड़ा टास्क था उसे उस डॉक्टर को ढूनने के लिए इतली जाना था जिसने शन्म की मदद की थी इस समय टांग लिन उन पर नज़र रख रही थी इसलिए उने बहुत ही ध्यान से काम करने की जरुवत थी उनके एक छोटी सी भूल सब कुछ बरबाद कर सकती थी इसी बीच शन्म की मॉम को देखते हैं जिसे बहुत सारे ड्रिंग्स के ओर्डर मिलती है ऑफिस में काम करने के वज़ाए शन्म ड्रॉइंग निकालने में बिज़ी थी याँ तकि उसने लिन को भी आते हुए नहीं देखा वो उसकी ड्रॉइंग देखकर चौक गया पर उसने शन्म को कुछ काम दिया तो शन्म को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो उसे कहती है कि इस काम में चेंग की मदद की जरुवत है ये रेक कर लिन को उस पर शक होता है और वो कन्फर्म होता है कि उसके सामने जो लड़की बैठी है वो यान नहीं है उसने सोचा कि वो सिर्फ उसकी तरह दिखती है इसलिए उसे टेस्ट करने के लिए उसने उसे ड गलती को ठीक करना है शेंग ने बिना समय गबाए तुरंत उस ड्रॉइंग को बनाना शुरू किया तभी वहाँ पर शेंग आकर उसे कहता है कि उसे ग्रेंट फादर ने बुलाया है वो वहाँ से चली चाहती है हम देखते हैं कि आफिस में लॉबी के पास शेंग की मॉम को देखकर शेंग नवस फील करने लगती है पर तभी उसके डैड भी वहाँ पर आये जिसके साथ उनका पेट डॉग भी था उस डॉग ने शेंग को पहचान लिया जिसकी वज़े से चीजे और बिगरी दूसरी ओर टैंगलिंग उन फैमिली को वीडियो कॉल के जरिये देख पर शेंग उनकी ग्रेंड डॉटर है इसके बाद उसके डैड लगातान शेंग को कॉल करते रहे उसने अपने डैड का फोन उठाया और उनसे कहा कि वो अभी इतली में है उन्हें इस बात पर विश्वास हुआ पर शेंग को जूट कहते वे बहुत बुरा लगा इसे बेच उसके ग्रेंड फादर वहां आते हैं उन्होंने नोटिस किया कि शेंग उदास लग रही है उन्हें लगा कि चेंग के वहां ना होने की वज़े से वो sad फील कर रही है चेंग और उसके दोस्त अभी वी उस accident की investigation कर रही थे जिनकी वज़े से उसके parents की मौत हुई घर पर शे चेंग के डैड को कहीं देखा है जब चेंग अपनी family के बारे में बात करने लगा तब चेंग के डैड काफी नवस हुए उसकी बातों से लगता है कि चेंग को उसके family के बारे में पहले सही पता है उसके डैड बताते हैं कि 17 साल पहले जो accident हुआ था उसमें चेंग के parents भी की कोशिश की उन्हें किसी ने उसके mom dad को मारने की order दी थी बाद में शेंग चेंग के साथ समंदर की किनारे जाता है वो उसे break up करने को कहता है पर शेंग उसके लिए मना करती है फिर उसने उसे कुछ ऐसा कहकर hurt किया जिसे सुनकर शेंग को ऐसा लगता है कि वो चेंग के की कोशिश की तो वो उसे डाटने लगे चेशवन भी उसके लिए argument करने लगे जो सवज़े से वो जमीन पर गिर जाते हैं लिन शेंग को देखने उसकी घर आता है क्योंकि उसे उसकी फिक्र हो रही थी अगले दिन शेंग को नियूस मिली कि उसके grandfather बीमार है वो उन्हें द काल दिया लिन शेंग को ढूंट लेता है शेंग को पता चलता है कि उसके dad की वज़े से चेंग के parents की मौत हुई है ये जानकर उसे बहुत बुरा लगा चेंग हट होकर समंदर के पास जाता है वो अपनी यादों को मिटाना चाहता था उससे जुरे हर इंसान की यादों को वो भूलना चाहता था वो शेंग के बारे में सोचता है जिसने उसे सच्चा प्यार किया शेंग उसके लिए परिशान हो रही थी वो हर जगह उसे डोनती है आखिरकार वो उस जगह आती है जहां उसे चेंग की रिंग मिलती है उसने सोचा कि वो उसके आसपासी होगा वो देखती है पर वो समुदर में छहलांग लगाता है वो बिना कुछ सोचे पानी से चेंग वो बाहर ले आई उसके दोस्त भी उसे देखने वहाँ पहुँच जाते अस्पताल में जब वो बेहोश था तब शेन उसे बैठ कर उसके होश में आने का इंतजार करती है वो उसे एक देखकर वो रोने लगा अस्पताल में शेन ने उसे हग करते वे कन्फरंट हिया उसने उसे कभी न शोर के जाने का वादा किया अस्पताल में वापस आने के बाद शेन चेंग का ख्याल रखती है उसे अच्छा फील होने के लिए वो एक सास्वा होकर डिना करते हैं रात की समय चेंग बाहर खरा होकर नाइच स्काई की तरफ देख रहा था शेंग उसके पास आकर उसे पीछे से हग करती है चेंग का दिल पूरी तरह से तूट चुका था पर वो कहती है कि उसके आसपास बहुत से लोग है जो उसकी फिक्र करते हैं उनमें से वो भी शामिल है चेंग ने भी उसे अपने दिल की बात कनफेस की अगरे दिन चेंग और शेंग और शेंग ने समंदर के किनारे बैठ कर उस नजारे को इंजोई किया लिन्च को पता चलता है चेंग की मौम जिन्दा है जो उस अक्सिडेंट में बच गई थी घर पर हम देखते हैं कि शेंग उसे अपने बिस्निस में सपोर्ट करते दिखाई देती है वो चेंग से अपने डैड की तरफ से माफी मांगती है वो से कहता है कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है उसे माफी मागने की जरुवत नहीं है प्यार और सपोर्ट की वज़े से वो फिर एक होते हैं शेंग के डैड चेंग के घर आकर उन्हें जोईन करते हैं उन्होंने बताया कि 17 साल पहले जो एक्सिडेंट हुआ था उसमें उनका हाथ नहीं था बलकि उस वक्त एक और ट्रक वहाँ आकर चेंग के पैरेंस के कार को क्रेश करदा है इस पर शेंग अपने साथ वे हाथसा को याद करती है जहाँ पर उसे भी किसी ट्रक ने क्रेश करने की कोशिश की थी जिसने चेंग के पैरेंस को मारने की कोशिश की एक ट्रक ड्राइवर ने शेंग को किरनेप किया था कंपनी में जिया ये देखकर चौक गया कि चेंग वापस लोटाया है जो कि कंपनी का नया CEO इसके बादだ चेंग और शेंग और शेंग को चेंग कुछाते हैं उसमें फोटोज्ग के साथ उसकी रिकॉर्डिंग भी थी यह देखकर वो गुसा होती है उसके grandfather को उमीद थी कि वो अपनी गलती मान लेगी वो गुसे में मान लेती है कि उसी ने सारी चाल चली थी वो अपने बेटे को family की वारिस बनाना चाहती थी उसने garden में आकर सब तहस भी किया था और शेंग को भी हट करने की कोशिश की तब ही वहाँ पर चेंग की मौम आती है उसे अपने आफो पर यकीन नहीं होता कि 17 सार पहले की accident में उसकी बेहन जिन्दा बची थी जहां वो उसे कहती है कि सारे लोग उसे बहुत प्यार करते हैं और उसका support भी करते हैं वो यहाँ पर अकेली नहीं है वो सब उसके साथ है यह सुनकर चेश्वन को अपनी गलती का हैसास होता है उसने अपने बहन को गले रगाया चेंग को देखकर उसकी मौम ने भी अपने बेटे को पहचान दिया आखिरकार यान के घर के गार्डिन में सारी फूल फिर से खिल उठे जिसे देखकर शेंग और चेंग को खुशी होती है उन्होंने अपने पास्ट के मुश्किलों को खुश्यों से वर दिया सिन समंदर की किनारे शिफ्ट होता है जहाँ पर चेंग और शेंग एक दुसरे के साथ बैठ कर उन पलों को यादगार बनाते हैं और ये ड्रामा यहीं पर एंड हो जाता है तो गाइस अगर आप लोगों को ये ड्रामा पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर करिएगा और ऐसे ही और भी ड्रामा के लिए हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करना थैंक यू